नमस्कार, Sharmaji Infinity चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन व स्वागत। आज हम माता ब्रह्मचारिणी के रूप का वर्णन करेंगे। दूसरे दिन जिनकी पूजा की जाती है। जिस प्रकार माता पार्वती ने कठोर तपस्या करके भगवान शंकर को प्राप्त किया, ऐसे ही हम सब घरों में रहकर स्वयं पर नियंत्रण रखकर इस कोरोना जैसे वायरस से निजात पाने की पूरी कोशिश करेंगे। सप्तऋषि मंडल ने बहुत कोशिश की थी माँ पार्वती की तपस्या भंग करने की। हमारा मन भी घर में बैठे बैठे ऊब जाता है, बाहर जाने को मन करता है, शॉपिंग करने को मन करता है, इधर उधर टहलने को मन करता है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें अपने मन पर नियंत्रण रखकर कोरोना जैसी बीमारी को भगाना है और स्वयं को इससे मुक्ति दिलानी है। तो आइए हम माता पार्वती से शिक्षा लेते हुए आज द्वितीय दिन में ब्रह्मचारिणी के स्वरूप का वर्णन करते हैं। दधाना कर पद्मदा अक्षमाला कमंडलू देवी प्रसीद तू मयि ब्रह्मचारिण्य अनुत्तमा। माँ दुर्गा की नव शक्तियों का दूसरा स्वरूप ब्रह्मचारिणी का है। यहाँ ब्रह्म शब्द का अर्थ है तपस्या। तप से व्यक्ति सब कुछ प्राप्त कर लेता है। ब्रह्मचारिणी अर्थात तप की चारणी, तप का आचरण करने वाली। कहा भी गया है वेदस्तत्वम तपो ब्रह्म, वेद तत्व और तप ब्रह्म शब्द के अर्थ हैं। ब्रह्मचारिणी देवी का स्वरूप पूर्ण ज्योति में एवं अत्यंत भव्य है। इनके दाहिने हाथ में जप की माला एवं बाएं हाथ में कमंडल रहता है। अपने पूर्व जन्म में जब ये हिमालय के घर पुत्री रूप में उत्पन्न हुई थी, तब नारद के उपदेश से इन्होंने भगवान शंकर जी को पति रूप में प्राप्त करने के लिए अत्यंत कठोर तपस्या की थी। इसी दुष्कर तपस्या के कारण इन्हें तपश्चारिणी अर्थात ब्रह्मचारिणी नाम से अभिहित किया गया। एक हजार वर्ष उन्होंने केवल फल मूल खाकर व्यतीत किए थे। सौ वर्षों तक केवल शाक पर निर्वाह किया था। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखते हुए खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के भयानक कष्ट सहे। इस कठिन तपश्चर्या के पश्चात तीन हजार वर्षों तक केवल जमीन पर टूटकर गिरे हुए बेल पत्रों को खाकर वे दिन रात भगवान शंकर की आराधना करती रही।
और इसी आराधना के फलस्वरूप उन्होंने कुछ दिनों तक सूखे बेल पत्रों को भी खाना छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक वो निर्जल और निराहार तपस्या करती रही। पत्तों को भी खाना छोड़ देने के कारण उनका एक नाम अपर्णा भी पड़ गया। कई हजार वर्षों की इस कठिन तपस्या के कारण ब्रह्मचारिणी देवी का वह पूर्व जन्म का शरीर एकदम क्षीण हो गया, बहुत कमजोर हो गया। उनकी यह दशा देखकर उनकी माता मैना अत्यंत दुखित हो उठी, क्योंकि माँ तो माँ ही होती है। उन्होंने उन्हें उस कठिन तपस्या से विरत करने के लिए आवाज दी, ऊ माँ, अरे नहीं, ओ नहीं। तब से देवी ब्रह्मचारिणी का पूर्व जन्म का एक नाम उमा भी पड़ गया। उनकी इस तपस्या से तीनों लोकों में हाहाकार मच गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ब्रह्मचारिणी देवी की इस तपस्या को अभूतपूर्व पुण्य कृत्य बताते हुए उनकी सराहना करने लगी। अंत में पितामह ब्रह्मा जी ने आकाशवाणी के द्वारा उन्हें संबोधित करते हुए प्रसन्न स्वरों में कहा, ए देवी, आज तक किसी ने ऐसी कठोर तपस्या नहीं की। ऐसी तपस्या तुम्ही से संभव थी। तुम्हारे इस अलौकिक कृत्य की चतुर्दिक सराहना हो रही है। तुम्हारी मनोकामना सर्वतोभावेन परिपूर्ण होगी। भगवान चंद्रमौली शिवजी तुम्हें पति रूप में प्राप्त होंगे। अब तुम तपस्या से विरत होकर घर लौट जाओ। शीघ्र ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं। माँ दुर्गा जी का यह दूसरा स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, संयम की वृद्धि होती है। जीवन के कठिन संघर्षों में भी उसका मन कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होता। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से उसे सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। durga pooja के दूसरे दिन इन्हीं के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन स्वाधिष्ठान चक्र में स्थित होता है। इस चक्र में अवस्थित मन वाला योगी उनकी कृपा और भक्ति प्राप्त कर लेता है। जय माता की। आप भी सब अपने घर में रहकर भगवान की आराधना कीजिए और माता के नौ जो रूप हैं, उनका स्वरूप है, उन्हीं का मन में चिंतन मनन करते हुए अपना समय व्यतीत करिए। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। धन्यवाद।